ये बात आज़ादी से पहले की है, जिस समय देश में राजा रजवाड़ों का शासन चलता था। भारत की संपत्ति और संपदा लूटने में अंग्रेजों ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। इतना ही नहीं, अपने स्वार्थ के लिए देश के कई राजा रजवाड़े भी अंग्रेजों के साथ मिलकर देश को लूट रहे थे और जनता अनेकों तरह की यातनाएं भुगत रही थी। इस समय देश के चारों ओर सिर्फ लूटपाट का ही माहौल बना हुआ था। इसी समय वडोदरा के शासक गायकवाड़ परिवार को एक चिट्ठी मिली, जिसमें पूरे परिवार को धमकी दी गई थी कि महल में काम करने वाले सभी बयालीस नौकरों को उनकी रिटायरमेंट के समय पांच पांच बीघा जमीन दी जाए और इसकी जाहिर सूचना पूरे शहर में भी दी जाए। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपके परिवार के सभी सदस्यों को एक एक करके मार दिया जाएगा। इस धमकी भरे पत्र के नीचे नाम लिखा था bhupat singh chauhan. यह वही भूपत सिंह था जिसने वडोदरा से लेकर दिल्ली की सरकार तक के नाक में दम कर रखा था। इंग्लैंड के रॉबिन हुड या हिंदी फिल्मों की तरह लगने वाली ये कथा दरअसल एक सच्ची घटना है। भूपत सिंह के कहर से जहां राजा रजवाड़े और अंग्रेज कांपा करते थे, वहीं गरीबों के दिल में उसके लिए सबसे ऊंचा स्थान था। गुजरात के कठियावाड़ की बहादुर धरती का पानी ही कुछ ऐसा है कि पूरे एशिया में सिर्फ यही एशियाटिक लायंस पैदा होते हैं। उनकी आवाज में भी इतनी शूरवीरता छलकती है। कठियावाड़ के इतिहास पर नजर डाली जाए तो यहाँ के लोगों की वीरगाथा का एक लंबा इतिहास है। इन्हीं में से एक नाम आता है bhupat singh chauhan का। कठियावाड़ में एक ऐसा समय आया था जब भूपत सिंह पूरे देश के राजा रजवाड़ों और अंग्रेजों के लिए सिरदर्द बन चुका था। अंतिम समय तक भूपत सिंह को ना तो किसी राजा की सेना पकड़ सकी और ना ही अंग्रेजों की फौजें। आखिरकार कई अंग्रेजों को मौत की नींद सुला देने वाले भूपत सिंह को पकड़े बिना ही अंग्रेजों को वापस लौटना पड़ा। अंग्रेजी शासन के अंत के बाद इधर भारत सरकार भी भूपत सिंह को कभी पकड़ नहीं सकी। कठियावाड़ में जन्मा भूपत सिंह बचपन से ही बहादुर था। तेज भागने और घोड़ों पर सवार होकर हवा से बात करने की कला तो जैसे उसे वरदान में ही मिली थी। भूपत को जानने वाले लोग बताते हैं कि वह इतनी तेज दौड़ा करता था कि अगर उस समय ओलंपिक में भाग लेता तो कोई उसे हरा नहीं सकता था। लेकिन उसके भाग्य में कुछ और ही लिखा था। तेज भागना तो उसकी आदत थी, इसलिए वह ताउम्र भागता ही रहा।
भूपत के शिकार बने कई लोगों का परिवार अब भी कठियावाड़ और आसपास के क्षेत्रों में रहता है। bhupat singh की कई क्रूरता भरी कहानियां हैं तो वहीं उसकी गरीबों के प्रति प्रेम का गुणगान करती हुई कहानियां भी हैं। ये साल उन्नीस सौ बीस का समय था और भारत पर अब पूरी तरह ब्रिटिश सरकार का शासन था। कुछ राजा रजवाड़ा बचे भी तो वह अंग्रेजी सरकार के हाथों कठपुतली बन चुके थे। इस समय अमरेली जिला के वरवाला गांव में bhupat singh का जन्म हुआ। उसका पूरा नाम bhupat singh था, लेकिन उसने अपने लिए bhupat singh chauhan नाम ही पसंद किया और वह इसी नाम से पहचाना गया। दरअसल भूपत के इस नाम के पीछे का मूल कारण ये था कि उसके वंशज चौहान वंशी क्षत्रियों से ही संबंध रखते थे। भूपत का बचपन जूना वागड़िया में बीता था। वह बचपन से ही बहुत बुद्धिमान था। उसकी तर्क वितर्क और फैसला लेने की शक्ति इतनी तेज थी कि जवानी की दहलीज पर कदम रखते हुए ही उसकी नियुक्ति जूना वागड़िया के राजा के दरबार में हो गई थी। इसके अलावा bhupat singh को तरह तरह के खेलों का भी बहुत शौक था। उसकी ये प्रतिभा भी ज्यादा दिन छुपी नहीं रह सकी। जब भी राजा के दरबार में दौड़, घुड़दौड़, गोला फेंकना जैसे खेल आयोजित होते तो वह अपने राज्य की प्रतिनिधि करते हुए कई इनाम राजा की झोली में डाल दिया करता था। बताया जाता है कि दरबार में नियुक्ति के बाद राज्य में आयोजित पहले मुकाबले में ही वह सात खेलों में दूसरे नंबर पर रहा था। इसकी वजह से उसका नाम दूर दूर तक प्रसिद्ध हो गया। लेकिन bhupat singh का जीवन शायद आलीशान महल में रहने के लिए नहीं बना था, इसलिए उसकी जिंदगी में एक साथ दो ऐसे हादसे हुए कि उसने मजबूरन हथियार उठा लिए। दरअसल bhupat singh के जिगरी दोस्त और पारिवारिक रिश्ते से भाई राणा की बहन के साथ कुछ लोगों ने बलात्कार किया था, जिनसे राणा की पुरानी दुश्मनी थी। जब इनसे बदला लेने राणा पहुंचा तो उन लोगों ने राणा पर भी हमला कर दिया। bhupat singh ने किसी तरह राणा को बचा लिया, लेकिन झूठी शिकायतों के चलते वह खुद इस मामले में फंस गया और उसे कालकोठरी में डाल दिया गया। बस यहीं से खिलाड़ी bhupat singh मर गया और daku bhupat singh पैदा हो गया। भूपत ने जेल से फरार होते ही पहली हत्या की। इस समय उसकी टोली में सिर्फ तीन ही लोग थे, लेकिन जैसे जैसे वह अपराध की दुनिया में कदम बढ़ाता चला गया, उसके साथियों की संख्या भी बढ़ती गई। अपराध की चरम सीमा पर पहुंचने तक उसके बयालीस साथी थे और एक से बढ़कर एक बहादुर और क्रूर भी।
bhupat singh उस समय का पहला ऐसा डाकू था जिसने अपने इक्कीस साथियों की दो ग्रुप बना रखे थे। इसमें भी खास बात यह है कि इन दोनों ग्रुप के लिए सरदार नियुक्त थे, लेकिन हुक्म सिर्फ bhupat singh का ही चलता था। इसके अलावा दोनों ग्रुप जंगल में अलग अलग ही पड़ाव डाला करते थे। bhupat singh से गद्दारी करते हुए जब उसका खबरी या उसका साथी पकड़ा जाता तो वह उसे जान से नहीं मारता था, बल्कि उसकी नाक या कान काट दिया करता था। भूपत की इस क्रूर सजा का शिकार हुए लोगों की संख्या चालीस से अधिक है। इसमें चार व्यक्ति तो अब भी सुरेंद्र नगर जिले में रहते हैं। इनमें से एक व्यक्ति के अनुसार bhupat singh हत्या करने की बजाय जीवन भर के लिए सजा देने से लोगों को डराता रहता था। इसके अलावा भूपत उसे धमकी भी दिया करता था कि अगर उसने आत्महत्या की तो उसके बाकी बचे परिवार की हत्या कर दी जाएगी। इस तरह से वह नाक कान कटे लोगों को मरने भी नहीं देता था। bhupat singh को खौफनाक हैवान भी कहा जाता था। उसे विकृत मानसिकता का व्यक्ति करार दिया गया, लेकिन महिलाओं के मामले में उसकी तारीफ भी की जाती थी, क्योंकि डाकू और लुटेरे बनने के बाद भी उसके दिल में महिलाओं के लिए बहुत सम्मान था। उसने अपनी पूरी जिंदगी किसी भी महिला पर हाथ नहीं उठाया। उसके अलावा उसके साथियों को भी निर्देश था कि कोई भी स्थिति हो, महिलाओं को सम्मान की नजर से ही देखा जाए। साल उन्नीस सौ सैंतालीस की आज़ादी के बाद पूरे देश में सांप्रदायिक दंगे भड़क उठे थे। इस दौरान भूपत और उसके साथियों ने अपने दम पर सैकड़ों महिलाओं की इज्जत बचाई। bhupat singh की इन्हीं अच्छाइयों की वजह से उसके क्रूर इतिहास को भुला दिया जाता था। इसके अलावा गरीब लोग उसे अपना मसीहा भी मानते थे। bhupat singh की इसी नेक नियति के कारण वह अनेकों बार पुलिस से बचा लिया जाता था। कई बार तो उसे महिलाओं ने ही बचाया था। एक बार गिर के जंगल के पास के गांव की कई महिलाओं को इस आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया कि उन्होंने bhupat singh को बचाने में मदद की है, लेकिन अखबारों में इसकी खबर आने और विवाद मचने के बाद सभी महिलाओं को मुक्त कर दिया गया। bhupat singh ने सैकड़ों बार पुलिस को चकमा दिया। देश आजाद होने के बाद साल उन्नीस सौ अड़तालीस में bhupat singh के कारनामे चरम पर पहुंच गए थे और पुलिस भूपत को रोकने और पकड़ने में पूरी तरह नाकाम हो चुकी थी। इस बात से सौराष्ट्र के गृह मंत्री रसिक लाल इस कदर गुस्सा थे कि उन्होंने पुलिस प्रशासन को ये आदेश दे दिया था कि जब तक bhupat singh पकड़ा नहीं जाता तब तक के लिए पुलिस को पच्चीस प्रतिशत कम सैलरी मिलेगी।
महीनों तक पुलिस को पच्चीस प्रतिशत कम सैलरी मिलती रही, लेकिन bhupat singh पकड़ा नहीं गया। इसके बाद bhupat singh ने रसिक लाल को धमकी दी कि वह तुरंत पुलिस को पूरी सैलरी देने का आदेश सुनाए और इसी धमकी के बाद पुलिस को पूरा वेतन मिलना शुरू हो गया। इसके अलावा bhupat singh को पशु पक्षियों की आवाजें निकालना और पहचानने की कला भी आती थी। ये हुनर उसने जंगल में ही आदिवासियों से सीखा था। इसका उसे भरपूर फायदा भी मिला। गिर जैसे खतरनाक जंगल में इसी कला की वजह से वह जीवित रह सका। एक बार पुलिस ने अपनी रिपोर्ट में ये बात लिखी थी कि bhupat singh को पशु पक्षियों की आवाजें निकालने और पहचानने का हुनर आता है, इसलिए जब भी पुलिस उसे जंगल में घेरने घुसती है तो वह बच निकलता है और उल्टा पुलिस की टीम ही मुश्किल में पड़ जाती है। इसलिए उसे जंगल में जाकर पकड़ना बहुत मुश्किल है। एक बार जब भारी पुलिस दल ने bhupat singh को जंगल में चारों ओर से घेर लिया तो वह शेर की गुफा में छिप गया। लगभग दो दिनों तक bhupat singh गुफा से बाहर नहीं निकला, जबकि इस गुफा में bhupat singh का एक पूरा परिवार था। पुलिस इस गुफा तक पहुंच भी गई थी, लेकिन शेरों को देखकर उनकी हिम्मत गुफा में दाखिल होने की नहीं हुई। उसके अलावा उन्होंने ये भी सोचा कि कम से कम वह शेर की गुफा में तो नहीं छुपा होगा, वरना शेर उसे मारकर खा जाएंगे। लेकिन पुलिस ये भूल गई थी कि वह कई सालों से उन्हीं शेरों के बीच रहा है। पुलिस के वापस जाने के बाद bhupat singh ने अपने साथियों तक ये संदेश पहुंचाया कि वह पुलिस के चंगुल से बाहर निकल चुका है। bhupat singh की ये अदा उसकी बहादुरी की कहानी खुद ब खुद बयां करती है। उन्नीस सौ साठ के दशक में daku bhupat singh अपने तीन खास साथियों के साथ देश छोड़कर गुजरात के सरहदी रास्ते कच्छ से पाकिस्तान पहुंच गया। हालांकि पाकिस्तान जाने के पीछे उसका कोई खास मकसद नहीं था। उसे मौत का भी कोई डर नहीं था कि वह देश छोड़कर भाग जाए, लेकिन कुछ एक घटनाएं ऐसी हुई कि उसे मजबूरन पाकिस्तान जाना पड़ा। कुछ समय बाद उसने वापस भारत आने का इरादा किया, लेकिन भारत पाकिस्तान पर मचे घमासान के चलते उसके लिए यह मुमकिन नहीं था। पाकिस्तानी सेना ने उसे गिरफ्तार कर लिया और उसे घुसपैठ के आरोप में जेल भेज दिया गया। उसे एक साल की सजा सुनाई गई, लेकिन सजा पूरी होने के बाद वह वापस भारत नहीं आया और वहीं बस गया। पाकिस्तान में उसने इस्लाम धर्म कबूल कर लिया और अब उसका नाम अमीन यूसुफ हो चुका था। धर्म परिवर्तन के बाद उसने मुस्लिम लड़की से निकाह किया। उसके चार बेटे और दो बेटियां हुई। हालांकि उसने और उसके बाकी साथियों ने भारत आने की कई कोशिशें की, लेकिन उसकी ये इच्छा कभी पूरी नहीं हो सकी और पाकिस्तान की धरती पर ही साल दो हज़ार छह में उसकी मौत हो गई।
दोस्तों, आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आप मुझे पर्सनली मैसेज भी कर सकते हैं। आप अपने विचार हमें कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। हम जल्द ही आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।